नमस्कार अब सवाल ये है कि जिस वक्त पूरी दुनिया में हर सेक्टर में मंदी चाही हुई है उस समय इतनी बड़ी डील का क्या मतलब है और दूसरा सवाल कि इस डील से भारतियान लोगों का क्या फायदा होगा तो इसे ही समझने के लिए आईए शुरू करते है आज का अपना एप बात करते हैं इस वक्त ये डील क्यों और इसे समझने के लिए ये अच्छे से समझना जरूरी है कि डील है क्या देखिए डील के दो हिस्से है पहला हिस्सा ये कि फेस्बुक ने रिलाइंस जियो में 43,574 करोड रुपे इंवेस्ट करके रिलाइंस जियो के 9.99% स्टेक खर इस खरीद के बाद जियो प्लाइंस की टोटल कीमत यानि की जियो प्लाइंस का नेट वर्थ 4.62 लैक करोड का हो गया है डॉलर्स में बात करें तो ये कीमत करीब 66 बिलियन डॉलर है और इस डील के दूसरे हिस्से में रिलाइंस रिटेल लिमिटेड और वाटसेप के भी ए और वाटसेप और जियो मार्ट साथ मिलकर कैसे इंडिया के लिए काम करेंगे जियो मार्ट एक ऐसा ऑनलाइन प्लाइण है जिसमें भारत के सभी छोटे बड़े रिटेलर्स और शॉपकीपर्स अपना बिजनेस चला सकते हैं ये कुछ-कुछ एमेजान और फिलिपकाड ज लेखिए वाटसेप पे गेट्स एनपी सी आई नौड फर इंडिया रोलाउट तो बी लॉंच्ट इन फेजड मैनर यानि कि साथ फरवरी दोहजार बीस को नैशनल पेमेंट्स कॉर्परेशन आफ इंडिया ने वाटसेप पे को भारत में बिजनेस करने की अनुमती दे दी वाटसेप पे बिलकुल गूगल पे और पेटियम जैसा ही फीचर है बस फरक इतना है कि इसके लिए कोई अलग से एप नहीं होगा बलकि अभी जो एक्जिस्टिंग वाटसेप एप है जिसे हम यूज करते हैं उसमें ही एक अपडेट के जरिये ये फीचर एड़ किया की जगा लेने की तैयारी में है और जैसे हम अभी Amazon या Flipkart में पेमेंट के लिए गूगल पे या पेटियम का इस्तमाल करते हैं अब हम जियो मार्ट में पेमेंट के लिए वाटसेप का इस्तमाल करेंगे इस डील से दोनों ही कमपनिया एक दूसरे के आने वाले प्रोजेक् करेंगी आईए अब आते हैं अगले सवाल पर कि इस डील से भारत का क्या फायदा होगा सबसे पहला फायदा तो ये कि इस स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइस जिनकी हमेशा की शिकायत यही रही है कि Amazon और Flipkart जैसी कमपनियों ने उनका धंदा चौपट कर दिया है उन स्म उसमें सबसे बड़ी चनौती कैश वाली खरीदारी होगी जादतर लोग नोट के लेंदेन से और बाहर दुकानों पर भी जाने से कतराएंगे और ऐसे में आप सोच सकते हैं कि जब जादतर लोग कैशलेस ऑनलाइन शौपिंग पर भरोसा करेंगे इस वक्त आप समझ सकते है कि कैसे इन छोटे दुकानदारों को कितना जादा नुकसान भुगतना पड़ेगा जियो मार्ट ऐसे दुकानदारों को नुकसान से बचाने में मदद करेगा और इसके अलावा एक और बड़ा फायदा ये कि इससे इंडिया में जॉब अपॉर्चुनिटीज हाई स्केल पर बढ़ेंगी देखा जाए तो फेसबुक और रिलाइंस जियो दोनों का ही यूजर बेस इंडिया में काफी बड़ा है और इतना बड़ा यूजर बेस इनके जियो मार्ट और वाटसेप पे के प्लैन को और भी ज्यादा रियल बनाता है और एक आखरी फायदा इंडियन और फोन कॉल बहुत सस्ता करने की वज़ा से पिछले चार सालों में सहना पड़ा था वो कर्ज भी अब 2023 तक जीरो होता दिख रहा है और अगर इंडिया की कोई कमपनी प्रॉफिट कमाती है तो उससे इंडियन एकनॉमी भी मजबूत होती है और इसी खबर के साथ अब मु सब्सक्राइब करें दाब लिंक क्योंकि जनता का जानना जरूरी है